इससे पिछले लेक्चर में हमने पार्शल फेक्शन का केस नमबर वन स्टड़ी किया जिसमें हमारे पास डिनोमिनेटर में नॉन रपीटिट लिनियर फेक्टर्स थे इस लेक्चर में हम केस नमबर वन स्टड़ी करेंगे जिसमें हमारे पास डिनोमिनेटर में रपीटिड लिनियर फेक्टर्स होंगे एक example लेते हैं और सीखते हैं कि जब हमारे पास denominator में repeated linear factors होंगे तो हम उसको किस तरह resolve करेंगे Example है selbst x square plus x minus 1 over X plus 2 whole cube into partial अब इसमें हमारे पास यह जो denominator है यह इसमें एक linear factor है x plus 2 लेकिन उसकी power 3 है यानि कि वो 3 times है तो जब हमारे पास denominator में repeated linear factors होंगे तो उनको solve करने का method है वो non-repeated से थोड़ा सा different है तो सबसे पहले तो हम उसी तरीके से suppose करेंगे इसके partial fractions के x square plus x minus 1 over x plus 2 whole cube is equal to जितनी हमारे पास repeated linear factor की degree होगी उतने ही हमारे पास partial fractions बनेंगे अब यहाँ पे x plus 2 की जो degree है वो 3 है तो हमारे पास 3 fractions बनेंगे जिसमें एक में हमारे पास x plus 2 की degree 1 होगी दूसरे में x plus 2 की degree 2 होगी और तीसरे में x plus 2 की जो degree है वो 3 होगी इन दानियुमिनेटर्स बिलकुल उसी तरीके से a, b और c partial fractions में जो सबसे एक important step होता है वो यही होता है कि किस तरीके से हमने suppose करने है partial fractions तो जब हमारे पास repeated linear factors होगे तो जितनी maximum degree होगी उतने हमारे पास उसके fractions बनेंगे और सबसे पहले वाले fractions में denominator के degree 1, दूसरे में 2 और ये तीसरे में 3 बाकी सारे steps वो ही है अब जो common factor है, common factor यहाँ पे क्या है x plus 2 cube उससे सबको दुनों sides को multiply कर देंगे multiplying both sides by x plus 2 cube जब multiply करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा x square plus x minus 1 is equal to यहाँ पे जब multiply होगा x plus 2 cube तो x plus 2 की एक पार खतम हो जाएगी और पिछे बच जाएगा a into x plus 2 square plus जब यहाँ पे multiply होगा तो 2 पास खतम हो जाएगी तो बच जाएगा b into x plus 2 और यहाँ पे यह whole cancel हो जाएगा तो यह हमारे पास आजाएगा c अब अगर हम x plus 2 को 0 के equal put कर दें तो a और b खतम हो जाएगे और हम c की जो value है वो find कर सकते हैं जब भी हमारे पास repeated linear factors होंगे तो उन में हम एक numerator जो होगा उसकी value इसी तरीके से find करेंगे put x plus 2 is equal to 0 then x is equal to minus 2 यह जो x is equal to minus 2 है यह value हम put करेंगे इस equation number 1 में तो जहाँ जहाँ पे x है वहाँ वहाँ पे हम minus 2 put कर देंगे तो यह हमारे पास हो जाएगा minus 2 square plus minus 2 minus 1 is equal to यह a के साथ जब put होगा तो यह भी 0 हो जाएगा भी भी 0 हो जाएगा और simply c बच जाएगा so c is equal to 1 इसको solve करेंगे तो इसका answer 1 आएगा आप खुद simply यह square लेके इसमें से कर लेंगे 4 minus 3 definitely will be 1 तो c की value हमारे पास जो है वो आ गई उसके बाद उसके बाद छला step यह होगा कि square को हम open कर लेंगे यह हमारे पास equation बन जाएगी x square plus x minus 1 is equal to a into x square plus 2x sorry 4x plus 4 plus b into x plus 2 plus c अब हम coefficients को compare करेंगे जो हमारे पास like terms के होंगे यहां पे x square का coefficient जो है वो 1 है तो इस side पे x square का जो coefficient है वो a है so one is equal to a यहां से हमारे पास a की जो value है वो भी आ गई उसके बाद हम compare करेंगी x के coefficient को यहां पे x का coefficient है one इस side पे x के साथ एक तो ही होगा 4a plus b 4a plus b is equal to 1 a की value हमारे पास आ गई है जो के है 1 तो वो value यहां पे put कर देंगे तो b plus 4 is equal to 1 और b is equal to minus 3 यह जो a, b और c की values हैं यह हम यहां पे put कर देंगे जहां पे हमने partial fractions को suppose किया था तो हमारे पास answer आ जाएगा के x square plus x minus 1 over x plus 2 cube is equal to a की जगा पे 1 over x plus 2 plus b की जगा पे minus 3 तो यहां पे minus लेते हैं minus 3 over x plus 2 square plus c की जगा पे भी 1, 1 over x plus 2 cube तो यह हमारे पास partial fractions आ गए हैं हमने इस lecture में देखा कि जब हमारे पास denominator में repeated linear factors होंगे तो उसको हम किस तरीके से partial fractions में resolve करेंगे जब हमारे पास repeated linear factors होंगे तो वो जितने times repeat हो रहा होगा उतने times हम उसके जो partial fractions हैं उसमें उसको लिखेंगे यहां पे यह 3 times repeat हो रहा है तो इसको हम तीन अलग अलग fractions में लिखेंगे पहले में उसकी degree 1 होगी दूसरे में 2 होगी तीसरे में 3 होगी similarly अगर यहां पे इसकी degree 4 भी होती to raise to power 4 लिखते जितने times repeat हो रहा होगा उतने times हम उसको partial fractions में लिखेंगे जिसमें हम पहले उसकी डिगरी 1 लिखेंगे बाद में 2 बाद में 3 और similarly 100 और उसके बाद वही जिस तरीके से हम पहले करते आए हैं कि जो common factor होगा उससे दोनों sides को multiply करेंगे ताकि हमारे पास एक ऐसी equation आ सके जिसमें हमारे पास denominator ना हो तो यहां पे हमने x plus 2 whole cube से दोनों sides को multiply किया जब multiply किया तो यह हमारे पास आ गया x square plus x minus 1 is equal to a के साथ जब यहां पे multiply किया तो यह हमारे पास बच गया a into x plus 2 square यहां पे बच गया b into x plus 2 और यहां पे c उसके बाद एक value तो हमें जब भी हमारे पास यह repeated linear factors होंगे तो एक value हमें मिल जाएगी जब हम जो चीज़ें दूसरे जो होंगे उनके साथ multiply हो रही होंगी उनको 0 के equal put करेंगे यहां पे x plus 2 को जब हमने 0 के equal put किया तो वहां से x की value आ गई minus 2 वह x की value हमने इस equation में put की तो वहां से हमारे पास यह c की value आ गई उसके बाद जब दो polynomial एक दूसरे के equal होते हैं तो उनमें जो terms होती हैं उनके coefficients भी आपस में equal होते हैं अब यह जो x square plus x minus 1 जो है यह equal है a into x square plus 4x plus 4 plus b into x plus 2 plus c तो इसका मतलब है कि जो coefficient x square का इस side पे है वो equal होगा इस side पे x square के coefficient के जब हमने compare किया x square के लिए तो हमने देखा कि इस side पे जो x square का coefficient है वो 1 है और इस side पे जो x square का coefficient है वो a है तो a की value हमारे पास 1 आ गई उसके बाद हमने x के लिए compare किया जब हमने x के लिए compare किया तो इस side पे x का coefficient 1 था और इस side पे 4a plus b था अब हमने यहां से value find करनी थी B की A की value हमारे पास आ गई है 1 वो value हमने यहां पे put कर भी A की जगा पे तो हमारे पास B की value भी आ गई वो A, B और C की जो values हैं वो हमने यहां पे put कर भी जहां पे हमने fractions को suppose किया था झाल